हेलो दोस्तों दोस्तों मैंने जस्ट अभी अभी नेटफ्लिक्स पर द डेज नाम का शो देख कर ख़त्म किया। एंड let me tell दोस्तों यार मुझे काफ़ी पसंद आया, मुझे काफ़ी मज़ा आया इसको देखने में। एंड इसकी जो लेंथ है, इतनी लंबी लेंथ होने के बावजूद भी इसने मुझे अपने साथ लगभग पूरी तरह से एंगेज करके रखा। एंड ये काफ़ी इंटरेस्टिंग भी है, राइटिंग इसकी मुझे अच्छी लगी। एंड इतनी लंबी लेंथ होने के बावजूद भी मुझे ऐसा कहीं फील नहीं हुआ कि यार मुझे अब ब्रेक लेना चाहिए या ये बोरिंग सा हो रहा है, पकाऊ सा हो रहा है या फिर कुछ और इशूज़ यहाँ पर देखने को मिले, ऐसा मुझे ज़्यादा फील नहीं हुआ। हालांकि पेसिंग को लेकर और लेंथ को लेकर इश्यूज़ हैं, मतलब शो की पेसिंग कहीं कहीं बिल्कुल थम जाती है एंड लेंथ ज़्यादा फील होती है। मतलब आठ एपिसोड हैं यहाँ पर जो यार कहीं ना कहीं ऐसा फील होते हैं कि मतलब यार कुछ ज़्यादा हो रहा है। आई I mean mean, आठ की बजाय अगर यहाँ पर पाँच या छः एपिसोड होते तो भी इस कहानी को, इस स्टोरी लाइन को कवर किया जा सकता था। एंड जिन्हें ना पता हो मैं बता दूं कि ये Fukushima nuclear disaster पर बेस्ड है, जो दो जो ग्यारह मई जो ग्यारह मार्च सॉरी ग्यारह मार्च दो हज़ार ग्यारह को जापान में हुआ था, तो उसके ऊपर बेस्ड है। एंड वही चीज़ें यहाँ पर दिखाई गई हैं, एंड जिस तरह से वो सारी चीज़ें हो रही हैं, क्या हो रहा है। एंड अगर ये चीज़ें हो जाती तो ये चेरनोबिल से भी ज़्यादा बड़ा डिज़ास्टर हो सकता था, ज़्यादा बड़ा एक्सीडेंट हो सकता था। लेकिन किसी तरह से जो लोग थे वहाँ के, जो कर्मचारी थे, उन्होंने चीज़ों को टैकल किया, हैंडल किया एंड बाकी जो भी होगा आप देख पाएंगे। सो यार यहाँ पर जो चीज़ें कवर की गई हैं, मतलब सेकंड एपिसोड से लेकर पाँचवें एपिसोड तक शो मुझे काफ़ी यार ठंडा सा फील हुआ, मतलब स्लो पेसिंग फील हुआ। एंड कुछ मोमेंट थे, लिटरली कुछ मोमेंट थे जो आपको थ्रिल करेंगे, लेकिन उतना भी ग्रेट नहीं था कि आपको पूरी तरह से अपनी दुनिया में हुक एंड बुक करके रखें, आपको बहुत ज़्यादा एक्साइट करें, बहुत ज़्यादा थ्रिल करें, ऐसा नहीं था। लेकिन एंगेजिंग था, इंटरेस्टिंग था एंड मैं कहीं ना कहीं यार मुझे मज़ा आ रहा था इसको देखने में। लेकिन लास्ट के जो दो एपिसोड थे और पहला एपिसोड, ये मुझे काफ़ी पसंद आए। हालांकि जो यार मतलब जैसा कि मैंने कहा यार लेंथ को थोड़ा छोटा रखना चाहिए था तो और ज़्यादा बेहतर होता यहाँ पर। एंड जो चीज़ें यहाँ पर हो रही थी, जो गंभीर सिचुएशन थी, उसको लेकर भी आपको कहीं ना कहीं यार डर लगेगा। हालांकि उतना ज़्यादा उतने ज़्यादा इफेक्टिव इम्पैक्टफुल मूवमेंट नहीं है, लेकिन हाँ आपको डर लगेगा। जो रेडियो एक्टिव मटेरियल था और जो आ, मतलब पता नहीं मुझे डिटेल में जाना चाहिए कि नहीं जाना चाहिए, यार मैंने बता दिया कि किसके ऊपर बेस्ड है तो आपको खुद ही देख लेना, मैं डिटेल में नहीं जाऊंगा इसकी स्टोरी लाइन को लेकर। लेकिन मैं ये ज़रूर कहूँगा कि जो प्रेजेंटेशन एग्जीक्यूशन है वो अच्छा है एंड जो चीज़ें यहाँ पर जिस तरीके से रखी गई हैं हमारे सामने, उन्होंने इस शो को हमारे सामने प्रेजेंट किया है वो काफ़ी अच्छा है। इसकी जो टोन है, जो थीम है, जो बैकग्राउंड म्यूजिक है वो काफ़ी अच्छा है एंड ये शो कहीं ना कहीं इंटेंस है। मतलब चीज़ें कुछ अंत के एपिसोड्स में ऐसी होंगी जब आपको यार थोड़ा इमोशनली हिट करेंगी, इमोशनली आपको टच होगा। मतलब जो कैरेक्टर्स की जिनकी मौत हुई थी एंड आखिर में वो किसी का वो दिखाया गया था, मतलब फ्यूनरल वगैरह, तो वो चीज़ें मुझे अच्छी लगी। एंड सो ये है। एंड जैसे कि मैंने कहा यार लेंथ का यार कुछ करना चाहिए था, मतलब करीब करीब एक घंटे की लेंथ है प्रत्येक एपिसोड की एंड आठ एपिसोड यहाँ पर हैं।
तो यार इसका कुछ करना चाहिए था। मतलब स्टोरी लाइन कुछ इतने में सिमट के रह गई थी कि उनको जो nuclear रिएक्टर्स हैं उनको ठंडा रखना है और वेसल का जो पाव जो जो प्रेशर है उसको कम रखना है, जो अपनी सीमा से काफ़ी ज़्यादा ऊपर जा रहा है। अगर वो ऊपर गया तो ब्लास्ट हो जाएगा, जो कि रेडियो एक्टिव मटेरियल हवा में फैल जाएगा, जो यार चेरनोबिल से ज़्यादा बड़ा डिज़ास्टर हो सकता था। तो ये चीज़ें यहाँ पर चलती रही दूसरे एपिसोड से लेकर पाँचवें एपिसोड तक, मतलब लास्ट तक यही चलती रही, लेकिन पाँचवें एपिसोड तक कुछ ज़्यादा ही लेंदी फील हुआ मुझे, ऐसा मुझे फील हो रहा था। तो उनको यार थोड़ा शॉर्ट में निपटाना चाहिए था। हालांकि यार जैसा कि मैंने कहा ये इंगेज करके रखता है कहीं ना कहीं, एंड राइटिंग अच्छी है, स्टोरी टेलिंग अच्छी है, और उन्होंने काफ़ी अच्छे तरीके से इसको इसको रखा है हमारे सामने। एंड एक्टिंग वगैरह लगभग सभी की अच्छी है। एंड टू बी ऑनेस्ट मुझे इस एक्सीडेंट के बारे में ज़्यादा कुछ पता नहीं था। चेरनोबिल के बारे में मैंने सुन रखा था, वो शो भी देखा था, बहुत पहले देखा था। I guess वहाँ पे केवल छः एपिसोड थे जो कि ज़्यादा फील नहीं होते थे, लेकिन यहाँ पर लेंथ फील होती है, कहीं ना कहीं फील होती है। सो, ये है। एंड एक्टिंग वगैरह सभी की अच्छी है। एंड जो उनकी जो तकलीफ़ें दिखाई गई हैं, जो भी चीज़ें यहाँ पर उन्होंने रखी ट्रीटमेंट के नाम पर, वो काफ़ी अच्छा है। एंड जो आसपास की जो चीज़ें गढ़ी गई हैं, जो दुनिया उनके आसपास की बनाई गई है, जो कैरेक्टर्स हैं उनको जिस तरह से डेवलप किया गया, इस्टेब्लिश किया गया, एंड जो स्टोरी लाइन है, जो जो सस्पेंस है, जो थ्रिल है, वो भी काफ़ी अच्छे है। एंड फर्स्ट एपिसोड मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आया था, क्योंकि वहाँ पे जो वो अर्थक्वेक और सुनामी के जो वो दृश्य थे वो काफ़ी अच्छे थे। एंड वैसे ही कुछ यहाँ पर चीज़ें हैं। तो यार मैं कहूँगा कि शो अच्छा था कहीं ना कहीं, हालांकि बहुत ग्रेट नहीं हो गया, लेकिन अच्छा है, देखने लायक है। एंड देख अगर आप देखना शुरू करोगे तो मुझे नहीं लगता कि आप इसको छोड़ पाओगे, क्योंकि मैंने इसको बिंज बिंज वॉच किया। मैं बहुत ईजिली गिव अप कर देता हूँ शो पर से, लेकिन आज मैंने इसको बिंज वॉच किया, मुझे मज़ा आया इसको देखने में। एंड जो चीज़ें हुई वो आपको कहीं ना कहीं हिट करेंगी, जैसा कि मैंने अभी आपको बताया। तो शो अच्छा है, उतना ग्रेट नहीं है कि आप कुछ आपने कुछ बहुत ग्रेट एक्सपीरियंस किया हो, हालांकि मेरा एक्सपीरियंस इसको लेकर अच्छा रहा। तो आखिर में मैं ये कहूँगा कि इसको एक, एक चांस दे दो। उन्होंने कुछ काफ़ी अच्छा बनाने की कोशिश की थी, लेकिन करीब करीब जाकर वो रह गई। मतलब वही लेंथ और पेसिंग को लेकर इशू थे। पूरी तरह से अपनी दुनिया में हुक एंड बुक नहीं कर पाएगा जब आपको चीज़ें बहुत ज़्यादा एक्साइटिंग लगे। हालांकि इंटेंस है, थ्रिल है थोड़ा थोड़ा बहुत, लेकिन उतना ग्रेट नहीं है जितना हो सकता था। अगर लेंथ कम होती तो ये और ज़्यादा टाइट हो सकता था, और ज़्यादा अच्छा हो सकता था अगर लेंथ कम होती तो। बाकी काफ़ी कुछ अच्छा है, मतलब सब सब कुछ यहाँ पर अच्छा है। एंड आखिर में जो चीज़ें हुई, जिस तरह से हुई, जो हो रहा था, उनको वो रिएक्टर ठंडा करना था एंड वो वो सारी चीज़ें आप खुद ही देखना। तो यार एक्टिंग लगभग सभी की अच्छी है, मुझे उनके नाम नहीं पता है, लेकिन योशिदा था एंड वो प्रेसिडेंट था जो हमेशा, प्राइम मिनिस्टर जो हमेशा भड़का रहता था, हर किसी पे चिल्लाने लगता था। तो एक्टिंग लगभग सभी ने काफ़ी अच्छी की है, नेचुरल दी है। तो यार मेरी तरफ से थ्री एंड हाफ स्टार। आप चाहें तो फैमिली के साथ देख सकते हैं, ऐसा कुछ भी नहीं जो देख ना पाए, लेकिन हाँ लोगों की मौत हुई और कुछ उस तरह की चीज़ें थी जो शायद बच्चों के साथ नहीं देखना चाहिए। तो ये बाकी आप देखना चाहें तो ईजिली देख सकते हैं, ऐसा कुछ भी नहीं जो एटीन प्लस कैटेगरी में रखा जाए। So three and half star for the days. बाकी आपने ये शो देख लिया है तो लिख के बताना आप लोगों का इस शो पर क्या टेक है, आपको ये कैसा लगा। And like share and subscribe करना चैनल को, वीडियो को। एंड बाकी बस यही and this is NiteshAnand signing up, thank you. And yes, इसको सीज़न वन में ही कंक्लूड कर दिया गया है, सीज़न टू नहीं आएगा और ये hindi में अवेलेबल नहीं है। तो उन लोगों के लिए एक डिसअपॉइंटमेंट हो सकती है जो इंग्लिश शो नहीं देख पाते। मैंने इसको इसको इंग्लिश में देखा, इंग्लिश डब में देखा, एक्चुअली ये जैपनीज़ शो है। तो ये है, बाकी आपने देख लिया है तो लिख के बताना जो भी आपका टेक हो। Thank you.